इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Dr Willmar Schwabe India Sabal Pentarkan Drop Sabal Pentarkan drops मूत्र संबंधी समस्याओं जैसे तीव्र मूत्र पथ संक्रमण और बार बार पेशाब करने की इच्छा के लिए संकेतित हैं। इसमें Sabal serrulata, Echinacea purpurea, Passiflora incarnata, Cantharis और मर्क्यूरियस बिलियोडेटस शामिल हैं, जिनका उपयोग मूत्राशय की चिड़चिड़ापन को शांत करने के लिए किया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, प्रोस्टेटिक इजाफा यानी कि बीपीएच और मूत्र पथ के संक्रमण के कारण मूत्र संबंधी गड़बड़ी के लिए उपयोग किया जाता है। दो, लगातार पेशाब करने की इच्छा के साथ प्रोस्टेट ग्रंथि के बढ़ने का संकेत रात में अधिक स्पष्ट। तीन, सबल पेंटार्कन ड्रॉप का पेशाब करने में कठिनाई, सिस्टिटिस, एपिडिडिमाइटिस और स्फिंक्टर वेसिका के पैरासिस पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। चार, जब लगातार पेशाब करने की असहनीय इच्छा होती है तो यह मूत्राशय की चिड़चिड़ापन को शांत करता है। पाँच, सबल पेंटार्कन ड्रॉप्स बार बार होने वाले संक्रमण, सूजन और क्रोनिक प्रोस्टेटाइटिस और क्रोनिक मूत्र पथ के संक्रमण से जुड़ी स्थितियों के खिलाफ प्रभावी हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।